नमस्कार मैं भाषा और आप देख रहें न्यूस क्लिक पर खोज खबर काई प्रम एक तरफ आम भारती नागरिक भीशन बेरोजगारी भीशन मंदी और जान लेवा महंगाई से जूज रहा है तबाह हो रहे हैं जिन्दगी वहीं दूसरी तरफ हमें दिखाई दे रहा है कि कोरोना की मार जान लेवा होती आ रही है सुर्सा के मूँ की तरह बढ़ते ही जा रहे हैं आकड़े हमारे पास और आपके पास जो फोटो और वीडियो पहुच रहे होंगे खास तोर से उत्तर भारत से चाहे वो बिहार हो उत्तर प्रदेश हो मद्रप्रदेश हो राजिस्तान हो गुजरात महराश्ट्र वे सब दिल दहलाने वाले हैं अभी हाल में ही प्रधान मंत्री के संसदी छेतर से बनारस में बिहच्च यू में मेडिकल कॉलेस से जो फोटो आ रही हैं जो वीडियो मरीज और मरीज के परिजन डाल रहे हैं वे एक बात बिलकुल साफ कर दे रहे हैं कि कोरोना का संकर जो देश में चल रहा है इससे निपटने के लिए चाहे वो मोधी सरकार हो या राजसरकारें उन्होंने कुछ नहीं किया जो पप्लिक हल्ट सर्विसेश पे उन्हें खर्च करना चाहिए था जो बुनियादी चीजे महिया करानी चाहिए थी वे कुछ नहीं हुई है और इसकी जवाब दे ही निश्चित तोर पर केंद्र से लेकर राज सरकारों तक बनती है एक एहम signature campaign हस्ताक्षर अभियान चल रहा है जिस पर ध्यान देना बहर ज़रूरी है कम से कम उन लोगों के लिए ध्यान देना बहर ज़रूरी है जो देश से प्रेम करते हैं देशवासियों से प्रेम करते हैं यह signature campaign चल रहा है अर्विन केज्रिवाल के नाम दिल्ली के मुख्यमंत्री के नाम और यहाँ अपील की जा रही है कि फरवरी में जिस तरह से दिल्ली को जडाया गया जिस सामप्रदायक हिंसा में दिल्ली को जोका गया इसकी जाँच जो दिल्ली पुलिस, इस्पेशल सेल और बाक्री टीम कर रही है सीधे सीधे अमिशाग रहमंत्री के कमान के अंदर वह सही नहीं है यहाँ पत्र लिखा गया है अर्विन केज़िवाल से यहाँ अपील करते हुए कि एक इंडिपेंडेंट जाँच बैठाई जाए तुरंट क्योंकि अभी तक जो जाँच दिखाई दे रही है जिस तरह सिर्फ चीजे सामने आ रही है उससे एक बात बहुत साफ हो रही है कि दिल्ली पुलिस जिस तरह से लोगों की गिरफतारियां कर रही है जिस तरह से उसने अभी तक पूरी की पूरी चार्ट शीट को तयार किया है इसमें सीधा का सीधा जो लिंक वो बना रही है कि जो लोग मारे गए जिन इलाकों में हिंसा हुई वे खुद ही अपने मारे जाने अपने घरों को जलाये जाने के दूशी थे इस पत्र पर आप खुदे आपको स्क्रीन पर भी दिखाई दे रहा होगा इस पत्र में बहुत सीधी सी बात कही गई है यहां मैं आपसे इस बात का जिक्र करना चाहूंगी कि पिछले दिनों दिल्ली पुलिस ने एक प्रेस कांफरेंस की जिसमें उसने अपना डेटा रिलीज किया उसके हिसाब से अब तर दिल्ली जो जलाई गई जिसमें पशपन से अधिक लोग मारे गए थे उस संदर में उसने बताया कि 750 मामले दर्स किये हैं और 1300 लोगों को गिरफतार किया है यहां पर हम उनकी लंबी चौड़ी लिस्ट नहीं दे रहे हैं हम बात कर रहे हैं सिर्फ इस सिगनेचर कैमपेन की जिसमें तमाम लोग साइन कर रहे हैं तमाम लोग अपील कर रहे हैं और इस पत्र का एक बहुत मजबूत आधार उन्होंने बनाया है इन्होंने आधार बनाया है दिल्ली Minority Commission दिल्ली अलप संख्यक आयोग ने जो अभी रिपोर्ट तयार की है इस आगजनी इस संप्रदाइक हिंसा दिल्ली को जलाने की साजिश पर उनका कहना है कि इस रिपोर्ट को दिल्ली सरकार को स्विकार करना चाहिए उनकी जो सिफारिशे हैं उनकी अपने कमिशन की जो सिफारिशे हैं उसे मानना चाहिए और देखना चाहिए कि किस तरह से जो पीडित लोग हैं उन्ही को दोशी बनाकर जेल के अंदर डाला जा रहा है और यहाँ सब देश की राजधानी दिल्ली में हो रहा है सीधी कमान हमिशाह के पास है और इसमें यह पत्र इसलिए भी प्रासंगिक हो उठता है कि पिछले लंबे सबे से हम दिल्ली में देख रहे हैं कि एक के बाद एक जिस तरह से गिरफतारिया हुई उन गिरफतारियों में वे चहरे ज़्यादा थे जो नावित्ता संशोधन कानून के खिलाफ जो अभियान चला था जो आंदोलन चला था उसके बहुत प्रामिनेंट फेस थे बहुत प्रमुख चहरे थे चाहो सफूरा जर्गर हो जिनने बहुत मुश्किल से भी बेल मिली या इस तरह की तमाम लंबी फेहरिस्त लिस्ट है जिसके कुछ नाम आपको इस समय स्क्रीन पर दिखाई दे रहे होंगे सवाल यह है कि यह जो पत्र लिखा गया है इस पर सही धंकी चर्चा होनी बेहत जरूरी है दिल्ली दंगों और दिल्ली दंगों से संबंधित जो जान चल रही है वह किस तरह से चल रही है किस तरह से लोगों को डराया धंकाया जा रहा है जान की जा रही है इसका ताजा तरीन उदाहरन आया है वरिष्ट पत्रकार राधिकाराम सेशन के द्वारा उनसे हमने बात की उन्होंने वही चीज बताई जो उन्होंने सोशल मीडिया पर अपनी शेयर भी की थी उन्होंने बताया कि 22 जुलाई को उनके पास एक फोन आता है फोन पर जो व्यक्ति है पूछता है कि आप 27 वरवरी को क्या करावल नगर में थी यहां से राधिका कहती है जी वहां मैं थी फिर पूछा जाता है क्या कर रही थी वहां पर आप उन्होंने कहा मैं कवरेश के लिए गई थी फिर उनसे पुछते, वो पुछती हैं फोन करने वाले व्यक्ति से, आप यहाँ क्यों जानना चाहते हैं, उन्होंने कहा कि हमें लगा कि आप किसी सम्मूह का हिस्सा है, भ्यान से सुनिये, उन्होंने कहा आप किसी सम्मूह का हिस्सा है, फिर उन्होंने कुछा कि आपको हमार नंबर कैसे मिला उन्होंने कहा Dump Data से मिला यह Dump Data यानि वहांका मोबाईल टावर होगा वहां पे जो लोग जस फोन पोपरेट कर रहे होंगे वह सारा का सारा डेटा उनहीं कमपनियों ने мोबाइल कमपनियों ने जाज़ एजनस्य को सौब दिया होगा बिना हमसे और आपसे पूछे हुए बिना पत्रकावों से पूछे हुए और इसके बाद अब पूछती हैं कि आखिर आप क्या जानना चाहते हैं तो उन्होंने कहा कि हम कोशिश कर रहे हम ट्रैक करना चाह रहे हैं कुछ अपराधियों को और देखिए यह फोम उनके प इंचार्च एजेंसियों को कपिल मिश्रा के बारे में कुछ जानकारी नहीं मिली क्योंकि उनका जिक्र तो कहीं इस मामले में आई नहीं रहा है कहां उनका फोन था वे कहां थे पता नहीं उनसे पूछताश की गई की नहीं लेकिन हम पत्रकारों से यह पूछताश इस तरह का फोन आया था जब हमने उनसे बात की तो उन्होंने बताया कि 12 जुलाई के करीब उनके पास फोन आया दोनों लोगों को फोन आया रोहनी से और कहा गया कि यह रोहनी से फोन है को कि इसकी special जांच, special जांच करने वाला दल रोहनी में बैठ रहा है और उनसे अर्चिस से जो बातचीत हुई वह तो बहुत ही दिल्चस्प है अर्चिस ने बताया कि बिल्कुल धंकाने वाले अंदाज में पुलिस उनसे बातचीत कर रही थी और कह रही थी अगर तुम नहीं बताओगे तो तुम्हारा अन्जाम क्या होगा पता नहीं और यह शब्द तक इस्तमाल कि कि तुम्हारी जन्म कुंडली हमारे पास है और जब उसके जवाब में अर्चिस कहते हैं कि जब जन्म कुंडली ही आपके पास है तब तो आपको सब पता ही होगा कि मैं कहां गया हूं फिर उन्होंने सारे डिटेल्स पूछे कि वो कहां रहते हैं मकान किसके नाम है माता प किस गली में जा रहा था किस गली से बाहर आ रहा था और बहुत दिल्चस बार अर्चिस से तो यह भी पूछा गया कि आपने तो फोटो भी ली थी फोटो क्यों ली थी तो आप यह देखिए कि जो सर्विलांस है वह कितना तगड़ा है और ठीक उसी समय हमारे सामने यह भी ख चाहिए भावनाएं आहत हो रही है शायद यह वजह है कि जो सिगनेचर कैमपेंग चल रहा है अर्विन केजरिवाल जो इस राज्य के मुख्यमंत्री है उनसे जो अपील की जा रही है इसे जोर देना इसे ज्यादा से ज्यादा आगे बढ़ाना बेहस जरूरी हो जाता है क क्योंकि सर्विलांस स्टेट तो हमारे सामने है लेकिन इस स्टेट के नाम पर किस तरह से किसको पकड़ने की कोशिश हो रही है यह हम और आप शायद जानते हुए भी बोल नहीं पा रहे हैं जनमकुडली कौन सी है किसकी है किसके पास है यह तो शायद आपको भी नहीं पता हमें भी नहीं पता शायद हो सकता है कि देश के जो शीर्श दो सक्ता सीन लोग हैं उनको पता हो लेकिन फिलहाल एक बात तो बहुत सथा है कि जो सक्ता में बैठे लोग हैं वे जानते हैं क तो PPE kit देकर ED के अधिकारियों को किस तरह से राजिस्थान में भेजा जा सकता है, किस तरह से दबिश डलवाई जा सकती है और यह सब कुछ सामने हो रहा है, यानि सरकार गिराने, उठाने, खरीदने, बेचने का कारोबार बहुत धडले से चल सकता है, लेकिन छोटे कारोबा में कितनी तगडी मार पड़ी है, इसका अंदाजा शायद सत्त में बैठे लोगों को हो ना हो, लेकिन हमें और आपको है, रोज ही शायद आप भी देखते हो कि किस तरह से कोरोना का संकट गहराता जब जाता है, तब सबसे तगडी मार गरीब पर पड़ती है, ऐसे ही इश्मालगिये ने और वहां के पत्रकार लोकेश सौलंकी ने, इन दोनों का हम शुक्रिया अदा करते हैं, क्योंकि इससे पता चलता है कि जो असल भारत है, जो मेहनतकश भारत है, वह किस तरह से इस कुरूर प्रशाशन के सामने गिर गिरा रहा है, कभी गुस्से में लड रहा है, कि उसे जीने का हख है, वह कमाएगा नहीं, तो खाएगा क्या, देखिए, यह इन दौर की एक मंडी का दृष्य है, यह जो आपको दिखाई दे रही है, इनका नाम है रहिसा, रहिसा अंसारी, और जब हमने इन से बात चीत की, तो पता चला, कि यह पीएजडी है, फिजिक्स में पीएजडी है, मेटीरियल साइंस में उनने पीएजडी की है, और यह सबजी बेच रही है, और बहां इंग्लिश में अपने गुसे का इजहार इतना तगड़ा कर रही है, पूछ रही है मोदी जी से, कि मोदी जी हम जहर खाले, आपके पास आजाएं, मुख गुस्सा समझना बेहर ज़रूरी है, देखिए इस ठेले वाले को भी, यह ठेले वाला, आपकी नजर में एक हिंदू ठेले वाला होगा, हमारी नजर में यह एक भारतिय नागरिक है, जो ठेले पर मजदूरी कर रहा है, यह भी रो रहा है कि मुझे अपनी मा का पालन करना ह यह छोटा सा बच्चा जो अंडे बेच कर किसी तरह से जिन्दा रहना चाहता था, उसके सारे अंडे गिरा दिये गए, यह बहुत दुडलब नजारे नहीं है, आप कह रहे होंगे इसमें खास बात क्या है, यह तो हर जगा ही होता है, जरा लेकिन दर्द तो सुनीए, सोच हमें दोस्तों असली भारत के जो सचे सवाल है, भारते नागरिकों का जो दुखदर्ध है, वे हम आपके साथ में आपके साथ वैसे ही शेयर करना चाहते हैं, जैसे हम अभी तक करते आए हैं, क्योंकि सच से हमारा वादा है, और उमीद है कि आपका साथ हमें ऐसे ही मिलता रहेगा देखे लाइक करिए शेर करिए न्यूस क्लिक खोश खबर ताकि सच को जिन्दा रखने की हमारी जंग जारी रहे शिक्रिया